जब दादों में दर्द होता है तो जाहिर सी बात है कि कुछ भी खाना मुश्किल हो जाता है। अगर आप भी दाद दर्द के कारण परिशान हैं तो आज हम आपको कुछ घरेलू और आसान उपायों के बारे में बताते हैं। नमक वाले पानी से कुला करना दाद दर्द का एक प्रभावी इलाज है। सॉल्ट वाटर एक प्राकरतिक के टाणू नाशक है जिससे कुला करने से सूजन कम करने और किसी भी मौकिक घाव को ठीक करने में मदद मिलती है। एक प्रास गर्म पानी में आदा चमच नमक मिलाएं और उसे माउथ वाश की तरह इस्तमाल करें। लस्ट भी दर्द कम करने में काम आता है। इसकी एक कली को दर्द वाले दांद पर रखें और हलके हलके चबाते रहें। आपको कुछी समय में आराम महसूस होने लगेगा। प्यास में मौजूद antiseptic properties दर्द को कम करने की शमता रखती हैं। इसके लिए आप प्यास का एक छोटा टुकडा लें और इसे दर्द वाले दांद पर कुछ देर रखें और हलका हलका चबाएं। अगर आप टुकडा मूह में नहीं रखना चाहते हैं तो प्यास के रस को क पॉटन की मदद से दांद पर लगाएं। पुदीना दर्द और समवेदन शील मसूडों पर काम करता है। एक इस्तमाल किया हुआ टी बैग लें और इसे ठंडा होने दें। फिर इस टी बैग को प्रभावित जगर पर लगाएं। आप कुछ मिंटों के लिए टी बैग को फ्रिज में रख सकते हैं और फिर इसे प्रभावित दांद पर भी लगा सकते हैं। लेकिन याद रही कि अगर दर्द जादा हो तो इक टेंटेस को ज़रूर दिखाएं और उनके सुझावों को फॉलो करें।